पानी पूरी जिसे आप चट खारे लेकर खाते हैं उसी गोलगप्पे के आटे को पैरों से गोथा जाता है चट पटे नमकी हैं जिस पर आप मज़े उड़ाते हैं उसे बेहद ही गंदे तेल में तला जाता है टमेटो साउस जिसके स्वाद के आगे सब कुछ फीका दिखता है इसे सड़े गले आलू और सबजियों से तयार किया जाता है इन तस्वीरों को देख कर आप इनका स्वाद लेना भूल जाएंगे इंडिया टीवी आज आपके सामने इन सामनों की हकीकत रखेगा हम आपको दिखाएंगे कि कैसे चटपटे गुलगपे करारी नमकीन लाल हरे साउस हमारी जान के दश्मन बन सकते हैं पानी पुरी नमकीन और टामेटो साउस का रियल टेस्ट तो अगर आप पानी पुरी खाने के शौकीन हैं तो जरा समल जाएए हमारी रिपोर्ट आपके होश उड़ा सकती है कि आपको पता है कि जिस गुलगपे को आप चटखारा लेकर खाते हैं उसके आटे को पैरों से गुदा किया है कि आपको पता है कि जिस वक्त इससे तैयार किया जा रहा था उस वक्त वहाँ सेंकडों मक्हियां भिन बिना रही थी बीम सी के हेल्थ इभाग की टीम जब हरकत में आई तो मुंबई से हैरान करने वाली तस्वीरे सामने आई यह है मायनगरी मुंबई के मलाट का इलाका यह इलाका बेहत पिछडा है और यहां पर गंदगी है यहां हजारों जुगिया और छोटे छोटे घर हैं इन्ही घरों में बनती है मुंबई करों के लिए चटपटी नमकीन और बड़े बड़े कुलगपे आज हम आपको दिखाएंगे यहां बनने वाले गोलगपे और नमकीन की पूरी रेसिपी रेसिपी को जानने के बाद आप हैरान हुए बिना नहीं रह पाएंगे बीमसी की फूट सेफटी विभाग की टीम ने जब इन ठेकानों पर छापा मारा तो जो तस्वीर दिखी वो बेहत चौकाने वाली थी इस छोटे से कमरे में गोलगपे बना जा रहे हैं करीब दस की संख्या में पसीने से लथ पत लोग तिन रात गोलगपे बनाने में चुटे हैं यहाँ तक तो फिर भी ठीक है लेकिन आगे की तस्वीर आपको हिला देगी देखिए कैसे जमीन पर गोलगपे तयार किये जा रहे हैं पास ही गुथे हुए आटे की पूरी लोई रखी है जिस पर सेकड़ों मक्या भिन भिना रही है न कोई सावधानी परती जा रही है नहीं किसी तरह के जरूरी उपाय अपनाए जा रहे है बस ताबड तोड पानी पूरी बनाने का काम जारी है यह देखिए यह मक्यों से भिन भिनाता हुआ यह पानी पूरी जो खाते हैं मुंबई में सबसे फ्रसिद होती है पानी पूरी और यह है पूरी यह जो जुहू बीच के किनारे गिरगाओं